Hello students, welcome to my nurture, मैं हूँ Krishna, कैसे हैं सब लोग? मस्ट, बढ़िया तो जैसे की exit exam के form आ चुके हैं और एक डरावना सा सपना सच होता हुआ नजर आ रहा है खेर डरावना नहीं है पहले ही इसकी सारी चीज़े हो चुकी थी आभी से नहीं काफी टाइम पहले से इसकी बाते हो रही थी और finally form आ गए हैं लेकिन yes काफी सारी चीज़ें इसके अंदर ऐसी हैं जो बच्चों को पसंद नहीं आ रही हैं पहले नंबर पर फीस जी हां फीस के लिए मैं भी काऊंगा बच्चे लोग परिशान हैं फीस मेरे को भी कुछ जादा ही लग रही है इतनी नहीं होने चीज़े थी मेरे इसाब से around one thousand के around होती it's okay ठीक है बट फीस I think काफी जादा है बच्चे काफी परिशान है काफी रही है तो है अभी हो सकता है भाई उसमें साथ कुछ चेंज हो ठीक है पहली चीज दूसरी चीज जब बच्चों को बहुत ज्यादा परिशान कर रही है eligibility criteria ठीक है eligibility criteria मैं बता दूं मैं यह अभी मैं बता दूं और starting में यह बात बोल रहा हूं जिससे कि कोई बच्चा पूर इन उसने release किया है ठीक है exam conduct राने वाली authority ने उसी से सारी चीज़ें लेकर के आया हूं तो बहुत सारे सवाल है जो सायद आपको पता भी नहीं है कि यह चीज भी आपको जाननी चाहिए वो सारी चीज़ें इसके इंदर मैंने cover कर दी है ठीक है तो मैं कह रहा था कि जो बच अच्छे मतलब स्टेट जाइड सी बात है 31 जुलाई से पहले किस किस इस्टेट के रिजल्ट आ गए प्लीज बेटा लोग आप लोग अगर यह देख रहें वीडियो इसको फॉर्वर्ट करें ताकि हर बच्चा यहां पर नीचे कमेंट करेगा कि हां इस स्टेट का आया इ हम केवल उन बच्चों की बात कर रहे हैं जो 2022 में जिनका एडमीशन हुआ है ठीक है उससे पहले वाले बच्चों की बात है नहीं कर रहे है वो बच्चे है नहीं इसके अंदर इस टेस्ट के लिए तो 2022 में जिन बच्चों का एडमीशन हुआ है यानि कि फर्स्ट येर में admission लिया था 2023 में first year कर लिया था फिर 2024 में second year करके result भी आ गया ऐसे बच्चे केवल केवल ऐसे बच्चे इससे पहले वाले जिन बच्चों का admission 2022 से पहले हुआ जाने की जिनका enrollment नंबर भले उनके exam किसी वह से late हो गई है बैक लग गई है कुछ भी हो गई है जिनका 2022 से पहले admission हुआ है वो बच्चे ना देखें इसको 2022 में जिन बच्चों का admission हुआ वो बच्चे जरूर comment करें जरूर comment करें जिनका result 31 जुलाई से पहले आ गए है ठीक है जिन बच्चों ने app ले लिया है हमारा या हमारे app से जुड़े हुए है निश्चिंच रहें उनकी पूरे exam जो app की validity है वो course की validity next exam तक के लिए बढ़ा दी जाएगी ठीक है अराम से relax होके तयारी करें जिन बच्चों के result नहीं आए है या जुलाई के बाद आए है यह न गवराएंगी सर अक्टूबर में हमारा course expired करेगा बिल्कुल expired नहीं करेगा ठीक है तो हम वापस आते हैं thumbnail आप लोगों ने देखी लिया होगा थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा लेकिन सारे सवालों एक ही बार देख लेंगे आप 20-25 मिनट का जो भी वीडियो बनेगा यह ठीक है तो उसमें आपके सारे सवालों के जवाब clear हो जाएंगे अगर किसी बच्चे को लगता है कि नहीं में को paper timing के बारे में जाना तो सीधा इसी sequence में अंदर मैंने topic डाले हुए हैं आप सीधा jump कर सकते हो पहला top point नहीं देखना दूसरा नहीं देखना चौते पर जाना पांचे पर जाना चाटे पर जाना आगे बढ़ जाओ ठीक है जि क्या है सबसे पहला topic है exam dates को ले करके important dates को ले करके तो क्या है जो online form जमा करने का जो दिन है वो decide हो गया है online submission कब 24 अगस से दुपहर 3 बजे के बाद से start हो गया है form online form लेना ठीक है ना अभी बेटा जल्दबाजी में कोई बच्चा form मत बढ़ देना ठीक है थोड़ा सबर करो time आने दो पूरा अच्छे से जान लो उसके बाद ही form भरना ठीक है form कैसे भरा जाएगा उसका भी एक अलग से वीडियो बनाएंगे proper ठीक है और 13 सितंबर 2024 ध्यान रखें मेटा 13 सितंबर 2024 में रात 12 बजे तक आप ये form फिल कर सकते हैं ठीक है 24 अगस से यानि 24 अगस से आप इसको फिल कर सकते हैं किलिये रहे बातने हैं चेलिए अब आगे फिर क्या कह रहा है बच्चे जब form भर देंगे सब कुछ हो जाएगा तो कुछ गलतिया हो जाती है क्या हो जाती है कुछ गलतिया उन गलतियों को सुधारने के लिए एक सभी सफल भुगतान आविदकों के के लिए यानि कि जिनका payment successful हो गया है केवल उन बच्चों के लिए संपाधन विंडो यानि की एडिट विंडो खुली जाएगी एडिट विंडो फॉर और पेमेंट सेक्सेस जिनकी जो यह विंडोख खुलेगी पहली विंडोख खुलेगी 16 सितंबर को बंद हो जाएगा 13 से लेके 18 स्पामबर विच मेंवापस से कर्रेक्षन कर सकतें क्या चीज नहीं कोई information है documents can be edited except आप अपने documents जाना कि क्या के चीज़े edit कर सकते हैं आप अपना नाम edit नहीं करेंगे nationality email mobile number और test city इसको छोड़ करके कोई और correction है अगर तो वो correction आप कर सकते हैं ठीक है ना कोई information या document आप edit कर सकते हैं नाम edit नहीं करेंगे नाम नहीं बदल सकते nationality नहीं बदल सकते हैं अपना email नहीं बदल सकते हैं mobile number नहीं बदल सकते हैं test city नहीं बदल सकते हैं ध्यान रखना पहली बार जब आ फॉर्म भरेंगे तो एक दो तीन चार पांच यह पांच चीजे बड़ा सोच समझ के भरिएगा इनको correct करने का मौका नहीं दिया जाएगा दुबारा से ठीक है और एक चीज़ बता दू मैं बटा अभी आगे चलेंगे कुछ चीज़ें बड़ा ही मतलब यह exam को एकदम खतरनाक level से बना दिया ग 24-25 दो दिन के लिए फिर से editing window खुलेगी और इस बार क्या होगी final edit window है इस बार क्या चीज़ें सही करी जाएंगी कोई image फोटो वगरा जो upload की जाती है अगर उसमें कोई तुर्टिया है कोई खामिया है ठीक है ना तो इस बार केवल और केवल दो स्पूर्ण और गलत छवियों के लिए यानगी आपके फोटो वगरा के लिए ही यह चीज़ें edit करेंगी जो इस चीज़ के लिए यानगी ज साम इंप्रेशन साही से नहीं चड़ा है सिगनेचर साही से नहीं हुआ है आपको लगता है फोटोग्राफ मेरा साफ सुतरा नहीं था जैसा कि बोला गया था तो आप यह केवल तीन चीज़ें edit कर पाएंगे 24 और 25 तारीक में ठीक है इसलिए कहा थोड़ा सा वीडियो जाएगा 25 के बाद 30 सितंबर को यह लोग admin card जारी कर देंगे इनकी website पाए जाएगा वहां से आप admin card download कर सकते हो और फाइनली तीन दिन एक्जाम चलेगा 3rd 4th और 5th October को तीन दिन एक्जाम चलने वाला है ठीक है यह date है और लगबग एक महीने बाद यानि कि 4th November को यह लोग result आपका दे देंगे बहुत जल्दी काम होगा result इतना जल्दी क्यों आ रहा है कैसे आ रहा है उमीद है यह बात आपको समझ में आती होगी क्योंकि exam जो है हमारा computer based होगा paper pencil mode पे नहीं होगा computer पे ही जैसे तरीके से हम आपका test लेते हैं अपनी application पर हम आपका test लेते हैं अप computer based test होने वाला है ठीक है तो यह तो होगी important dates की बारे में बाते है help line number तो जी हाँ help line number है यह मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जब आप एक बारी registration करा देंगे ध्यान रखना बिटा है जब आप registration कर लेंगे अपना उसके बाद आप इस number पे call कर सकते हैं और inquiry ले सकते हैं यह number कब से कब तक खुलेंगे यह number आपका 24 अगस्त से लेकर 31 अक्टूबर तक खुला रहेगा ठीक है ना और यह सुबह साड़े 9 वज़े से लेकर सामके 6 वज़े तक ही काम करेगा जान रखना है चीज का तो इस पर बहुत सारी call जाने वाली है तो आप यहाँ पे call करके क यहाँ से transaction किया था आपका पैसा नहीं पहुंचा रहो आपके पास वापस भी नहीं लौटा है ठीक है payment gateway issue याने कि आप किसी payment gateway का मतलब UPI से phone पे Google पे से payment कर रहे है उसको लेके कोई issue आ रहा है तो आप यहाँ पे लेके phone कर सकते हैं ठीक है for queries related to eligibility अब्लिक documents अब्लिक images registration करने के बाद भी अगर आपको लगते है को registration हो जाएगा payment registration होने के बाद registration में आपका क्यवल क्या phone नमबर लिया जाता है payment नहीं होता है तो registration करने के बाद आप चाहें तो eligibility और document अभी भी अगर आपको doubt लग रहा है गया कोई चीज तो आप direct इस नमबर में call करके एक बार ही registration करने के बाद क्या करने के बाद registration करने के बाद आप direct call करके यहाँ पर चीज़ें पूछ सकते हैं ठीक है अब इसके लावे में टाइमिंग बता दी किस किस दिन क्या रहेगा हाँ तीन पांच चार और पांच अक्टूबर को प्रिक्षा के दिन सुबह 7 वे इसलिए के साम 7 वे तक यह portal खुला रहेगा क्योंकि कई बार चीज़ें जो रहती हैं जिस दिन exam चलते हैं दिक्कते आती हैं तो teacher लोग call करते हैं examination center से call जाते हैं तो फिर इसलिए उस दिन थोड़ा जल्दी खोला गया है ठीक तो इस दिन तो आप call करी नहीं प आते होने वाली हैं क्या क्या information आओ देखें पहले चीज़ ठीक है जो यह exam में साफ साफ लिखा है as per the current schedule अभी के schedule के इसाब से बहुत में चेंज हुआ है अलग बात है अब थोड़ा सा आगे इस बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे समझेंगे और क्योंकि यहां पर चीज़ें समझने वाली है candidate who failed to submit duly completed application for DPE October 2014 candidate जो fail हो जाएगा properly अपने application form को properly submit नहीं कर पाता है उसमें कुछ तुर्टियां रह जाती है कुछ खामिया रह जाती है ठीक है और fail to submit नहीं कर पाया उसके बाद रेक्टिफाई भी नहीं कर पाया है रेक्टिफाई मतलब correction window खुली वो तब भी उसे ठीक नहीं कर पाया जो खामिया थी जब तक कर लिए जाएंगे ध्यान रखेगा इस चीज का अगर आपका form गलत पाया जाता है या कुछ उसमें खामी रह जाती है या जिस तरह से इनोंने भरने के लिए कहा था उस तरीके साब भरके नहीं देते है साइन वगरा कुछ भी चीज तो आपका form तो इनेलिजिबल होई जाएगा आप उस एक्जाम में नहीं बैट पायेंगे आपका पैसा भी रिफंड नहीं होगा इस चीज का विशेश धियान रखेगा ठीके साफ साफ लिखा है admit card shall not be issued to candidate who are declared ineligible लिखके आजाएगा कि आप ineligible है आपका admit card भी issue नहीं किया जाएगा ठीके in such cases entire fees will be forfeited पूरी की पूरी fees जब्त कर ली जाएगी ठीके बहुत ध्यान से बेटा यही चीज में आपको समझाना चाहता था कि important चीज आपको समझनी है यह चीज में इसले लेके आया था को कि यह amount of fees का काफी बड़ा है ठीके सोच समझ करके काम कीजिएगा ठीके साफ साफ लिखा है परवेश पत्र जारी नहीं किया जाएगा ठीके आपात्र घोषित किये गए परिक्षारतियों को जो परशाट सी पात्र घोषित कर दिये गए हैं उनका परिक्षा पत्र जारी नहीं किये जाएगे ऐसे में पूरी फीस जब्त कर ली जाएगी पूरी फीस जब्त कर ली जाएगी very important ठीक है तो बहुत साफ धानी से हर बड़ी नहीं ठीक है अगर आपको लगता है मैं ये चीज़ लेखता है कि नहीं इस बार मेरी preparation पूरी नहीं है और ऐसा लगेगा अभी आगे जब मैं सिलेवस डिसकस करूँ है और इनों सिलेवस में पूरा तैसनेस कर दिया पूरा बढ़ा दिया सिलेवस हम लोग जिस जास तैयारी करके चल रहे थे इनोंने तीन टॉपिक उतला है कि पूरा फर्स्ट यार मैं तो पैसा जाधा ही लगता है चाहे एक रुपिया हो चाहे रुपिया हो चीए आगे आते हैं दो बच्चों के लिए पॉइंट बहुत ज्यांजते कर आप यहां तक आ गए है तो पूरा वीडियो आपको समझमा आ सब्सक्राइब क्यों देखना है बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर बताने वाला हूं मैं यह सारे जो डाले गए सीधा सीधा सब्सक्राइब करने से पहले वह सुनिश्चित कर ले कि आपका डिप्लोमा इन फार्मेसी का जो फाइनल एक्जामिनेशन है जो डेट बोली गई है यानकी 31 जुलाई से पहले आपका पास का रिजल्ट आपके हाथ में होना चाहिए ठीक है अगर आप फॉर्म भर देते कि नहीं कोई नहीं हम बाद में देख लेंगे और बाद में जब आप महाँ पे जाएंगे और देखाया जाएगा कि अरे आपका तो रिजल्ट बाद में आया है आपको हटा दिया जाएगा रद कर दिया जाएगा इस पश्ट बोल दिय गया है candidate should ensure यह बच्चा यह सुनिश्चित कर ले पर परिक्षार्तियों को ऑनलाइन अविदन पत्र जमा करने से पहले यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि वे निर्दारित कट ओफ तिथी कट ओफ तिथी बोल जी गई है तक डिप्लोमा इन फार्मिसी योगता के लिए उस तिथी तक डिप्लोमा इन फार्मिसी योगता के लिए अंतिम परिक्षा उत्रीन कर लेंगे अंतिम परिक्षा मतलब सेकंड डियर उत्रीन कर लेंगे और उनकी डिप्लोमा फार्मिशी योगता डिप्लोमा फार्मिशी अदिनियम आगे तो पुरा लिख दिया है कि इसके तहट आपको जो भी कुछ करना है तो फिलाल मुद्दा समझ गए जो डेट इनो आज इस बार डिसाइड करिए 31 जुलाई 2024 से पहले आपका रिजल्ट Second Year का पास का रिजल्ट आ जाना चाहिए फेल या उसका नहीं होना चाहिए पास का रिजल्ट होना चाहिए ठीक है और साथ साथ में आपका जो डिप्लोमा है वो किसी अप्रूवड अप्रूवड बाए दा फार्मिसी कांसल आफ इंडिया अगर आप एरे गरे किसी इंस्टूट से कर रहें जो अप्रूवड नहीं है तो भी बेटा समस्या हो जाएगी ठीक है अब जब यहां पर साथ साथ बोल रहा है किसी भी समय अगर यह पाया जाता है कि उनकी जो फार्मिसी कालिफिकेशन का डिप्लोमा है किसी मानिता प्राप्ट संस्था से नहीं है दा कैंडिटेचर और रिजल्ड शेल भी कैंचल कर देजाएगा डीमड तू बी कैंचल और ऐसा मतलब उसको पैठना रद कर दिया जाएगा और रद माना जाएगा डीमड टू बी कैंचल वो एक्टमेटिक रद मान लिया जाएगा ठीक है बातें समझ में आ रही ने वेटा ये क्यों सारी बातें डाली है मैंने आपर Next Candidate found ineligible at any stage of diploma in pharmacy exit examination जब आप exit exam का form भर रहे है मालो आप exam देने भी चले गए exam दे के आ भी गए है आप pass भी हो गए है और इस दोरान कभी भी आपको पाया जाता है कि आप आप पात्र नहीं थे आप अपात्र थे आप ineligible थे ठीक है तो will not be permitted to appear in the examination अच्छा ये अग्यान से पहले की बात चलते है मतलब exam होने से पहले अगर आपको पाया जाता है कि आप पात्र नहीं है तो आप exam को देने नहीं दिया जाएगा और ऐसी स्थिती में अगर कोई बच्चा पास भी कर जाता है उसका रिज़ल्ट कैंसल कर दे जाएगा और डिम टू भी कैंसल इवन इफ रिज़ल्ट है बिन डिक्लेर और पास चाहें उसे कभी ऐसा हो गया मानलो पास का सर्टिफिकेट मिल गया बच्चे को सब कुछ मिल गया बच्चा किस तरीक से करकुरा करके पहुँच गया और जा रहा है अब रिज़ल्ट कराने के लिए और वहां पाया जाता है कि ये तो फर्जी है मतलब डिपी तो उसका असली है बट कोई और चीज उसका अप्रूवल नहीं था कुछ भी चीज गलत पाय जाती है सब कैंसल हो जाएगा खीक कुछ भी नहीं माना जाएगा तो बहुत ध्यान से एटा ठीक है यह चीज मैं इसले बता रहा है कि बहुत सारे forward जो आपके fees है वो ना तो आगे के लिए बढ़ाई जाएगी यानिकि अगले exam के लिए to future examination or not refunded under any circumstances किसी विस्तिती में अगर आपका paper cancel होता है आप आपातर पाया जाते हैं कुछ भी चीज होती है ऐसी इस्तिती में तो आपकी fees जब्त कर ली जाएगी वो आगे के exam के लिए ना तो बढ़ाई जाएगी कि अगले exam में लग जाएगी या आपको refund कर जाएगी ऐसा कोई भी इनका मकसद नहीं है वो fees आपकी पूरी तरिकर जब्त हो जाएगी भूल जाए उस पैस जी हाँ डेमो टेस्ट ठीक है इनकी website पर एक डेमो टेस्ट आ जाएगा shall be available for benefit of candidate to familiarize themselves with the computer-based test format तो लगबग लगबग तारीख है 20 September 2024 के बाद कुछ डेमो टेस्ट डाल दी जाएगे ये डेमो टेस्ट कुछ उसी तरीके से होंगे कि जब आप exam वाले दिन अपने exam सेंटर में जाएंगे तो computer पर किस तरीके से test आएगा किस तरीके से आप attempt करेंगे किस तरीके से submit करेंगे मतलब सारी चीज़ें एक डेमो टेस्ट के तौर पर आपको दिया जाएगा तो इससे क्या होगा जब ये demo टेस्ट आ जाएगा तो आप लोग जरूर जरूर ये test एक बारी computer पर बैट करके attempt जरूर करें इससे आपको एक अच्छी खासी practice हो जाएगी तो ये चीज़ काफी अच्छी करी है ठीक है ओके के लिए रबाते हैं चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट है examination fees इसको लेके बच्चों में काफी गुस्सा है काफी रोश है ठीक है तो अब खेर यहां पर फिलाज information दे रहे हैं इसके बारे मैं पहली बोल चुका हूँगी हाँ कहीना के fees थोड़ी ज़्यादा है ठीक है ओ बाते बाद में करेंगे तो 5000 रुपे fees है 900 बीचा नहीं छोड़ेगा कभी ठीक है लग गया है तो ठोटल अमाउंट पांच यार 900 हो गया 6000 रुपे एक अच्छी खासी अमाउंट है बिटा तो दियान से फॉर्म भरिएगा ठीक अब ठीक है वो कर रहा है अलग अलग पेमेंट गेटवे ठीक है तो तो यह आपकी फीस है और यह कह रहा है विभिन मुक्तान गेटवे द्वारा लागू होने वाले सुलकों को छोड़ के अगर आप कहीं से पेमेंट कर रहे हैं गुगल पे फोन पे या किसी और तरीके और वो इससे ज़्यादा भी आपके फीस पड़ सकती यह फीस तो इनके पास जाएगी केवल ठीक है अब इसके बारे में बहुत ही ध्यान से बात समझने वाली जो बात है उसको आप ध्यान से समझेंगे और सुनेंगे बार बार जो मैं बात बोल रहा हूं उसका एकी रीजन है कि बढ़ते वक्त बहुत ही ज़ादा सावधानी बढ़ती जाए तो क्या कह रहा है एप्लिकेशन फॉर्म वन से सब्मिटेड अगर एक वार यह आपका फॉर्म सब्मिट हो गया cannot be withdrawn आप उस फॉर्म को वापस विड्रॉण नहीं कर सकते हैं फीस शेल नाइदर भी carried forward फीस ठीक है ना refund की जाएगी किसी भी हालात में any claim for refund adjustment और carrying forward of application fee will not be entertained किसी भी तरह का claim अगर आप करते हैं refund के लिए adjustment के लिए या मेरी फीस आगे बढ़ा दी जाए ऐसा कुछ नहीं होगा फीस जमा हो गई तो आप paper ही दीजिए वो आपको मिलने वाली नहीं है वापस के लिए रहे बात है ठीक ओके अब आगे और क्या बोल रहा है ये चीज आपको समझने दिये important है ठीक है इसलिए इसको मिले कि आया हूं पेटा वो कह रहा है kindly insured है आप ये चीज सुनिश्चित कर ले तो आप ये सुनिश्चित कर लें कि payment made for examination fee is successful जब आप payment करेंगे तो आपको एध्यान रखना है कि आपको ये देखना है कि payment जो है वो successful हो गया है and confirmation of the same और इसका confirmation आएगा can we seen in the application form जब अप्लिकेशन फॉर्म भर रहे होंगे payment अगर successful हो जाता है तो वहाँ पर आपको status दिखाए देगा और S लिखा हुआ आएगा for successful तो इस दिखान रखेगा अगर payment आपको successful नहीं हुआ है तो फिर आपको आगे form नहीं बढ़ाना है आप देखिएगा कि महाँ पर S लिखके आ रहा है कि नहीं आ रहा है in case अगर किसी case में status is shown as pending अगर हमाँ पैंडिंग दिख with your bank तो उसने साफ का है अगर pending दिखा रहा है इसका मतलब यह नहीं है कि payment वहां नहीं पहुआ उनके पास से नहीं दिखा रहा है पैंडिंग दिखाने का मतलब है कि आपकी bank से उनके पास पैसा नहीं पहुँचा है तो आपके bank की गलती है ठीक आपके bank की गलती है आप अप अपने बैंक में पता कीजिएगा इस चीज का और हो सकता है कि आपका बैंक इस पेमेंट को बाद में किलियर करे एक गंटे बाद, दो गंटे बाद, दस मिनट बाद, दो दिन बाद वो बैंक के उपर रह जाता है अब इसके बाद एक और चीज बोड़ रहा है वो दा एप्लिकेशन सब्मेशन प्रोसेस इस नौट कम्प्लिटेट तिल सच टाइम जब तक आपका यह पेंडिंग दिखाता रहेगा आपका एप्लिकेशन कम्प्लिकेशन नहीं नहीं माना जाएगा जब तक कि वहाँ पर एस शो नहीं करेगा तब तक उसे कम्प्लिट नहीं माना जाएगा ठीक है जो एंबी एमेश है यह जो संस्था अथर्टी है शेल नौट भी रिस्पॉंसिवल फॉर रिजेक्शन आफ यॉर एप्लिकेशन साफ साफ कह दिया इसने मालो जो लास्ट डेट है उससे दो दिन पहले आपने या एक दिन पहले या उसी दिन आप दिन में भर रहे हैं दिन में भर रहे थे आपने पेमेंट किया और वो पेंडिंग हो गया अब वो पेंडिंग हो गया शाम तक पेंडिंग है तो उसी के लिए कि एन्वेस सेल नॉट भी रिस्पॉंस तो वो जिम्मेदार नहीं है कि रिजेक्ट हो जाए आपका अप्लिकेशन फॉर्म डियू तक फॉर्म भर ले अगर ऐसी इस्तिति आती है तो आपका फॉर्म माना जाएगा ठीक है और वो लोग इसके लिए जिम्मेदार नहीं है कि लियर है अच्छा फिर एक बाद इसने और एक बाद बोल दिया कुछ बच्चे कई बार सोचते हैं कि यार्यार मेरा पेमेंट फॉ अच्छा चला जाएगा तो उसके लिए उनने एक बात बोली है इट इस एड़ दा डिस्क्रीशन ऑफ द एप्लिकेंट्स यह एप्लिकेंट्स के मत पर उसके विवेक पर उसके खुद की बुद्धी पर डिपेंड करता है तो मेक अनदर पेमेंट कि वो दूसरा पेमेंट क जो कह रहा है कि आप दूआरा पेमेंट कर सकते हो यह आपके विवेक के उपर है आपकी बुद्धी के उपर है इन एन इमेंट और ऐसी घटना पर रिसीप्ट आफ टुप्लिकेट और मल्टीपिल एग्जामनेशन फीस अगर एक ही नंबर पे एक ही फॉर्म नंबर पे कई सारे पेमेंट हो जाते हैं मालो आपने किया नहीं हुआ दौरा किया नहीं हुआ तिवारा किया तिवारा में सक्सेस हुआ स्टार्टिंग के दो पेमेंट सक्सेस नहीं हुए और हो सकता है कि यह जो पेमेंट यह भी चले जाएं एक्जामनेशन वाले अथॉर्टी के पास जाने कि उसके उपास चले जाए बाद में जाने कि उनके पास कितने चले गए 15,000 रुपे चले गए छहती या 18,000 रुपे चले गए ठीक है तो वो साफ कह रहा है कि अगर ऐसे multiple fees चली जाती है towards the same application ID उसी application ID से तो जो NBEMS है shall refund the access fee तो जो extra fees चले गए जाने कि 6,000 रुपे चले गए वो आपको वो वापस कर देगी ठीक है pertaining to the prescribed agamination fees after closure of application window जिस दिन आपका application form close होगा बंद होगा उस दिन वो लोग चेक करते हैं अपना उनका वो चेक होता है कितनों का multiple आया है कितनों ने application दिया था महलो 100 बच्चों ने application दिय। ऊसके हिसाब से ठीक है परिशान ना होना उसके लिए आगे आते हैं अब वो साफ साफ कह रहा है एग्जामिनेशन फीस इन रिस्पेक्ट ऑफ केंडिडेट हूर अपस नहीं की जाएगी इसको अच्छे से पढ़ ले रेगुलेशन को ठीक है यह सारे टम्स और कंडिशन क्रेटियरिया फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है पूरा अच्छे से नहीं पढ़ा है इसलिए मैंने का डिटेयल वीडियो मनाया है आप लोग अच्छे समझ लें क्राइटियरिया को लेकर सा तो एलिजिबिल्टी क्राइटियरिया में पहला क्राइटियरिया यही है कि आप क्या होने चाहिए पहला क्राइटियरिया यही है कि आप 2022 और 2023 में आपका एडमिसन होना चाहिए और 2023 से 2024 में आपका पास आउट होना जरूरी है यहाँ पे आपका एडमिसन हुआ हो और यहा पर आप पास आउट हो गया पहला क्रेटीरिय यही है जो पहले वाले वीडियोस में हम लोग बता चुके साइज सब कोई बात पता उसके बाद ही बच्चा पूछता है सार 21 में हुआ क्या करें 21 में हमारा इंडॉल्मेंट है हमारा एक्जाम लेट हो गया एक्जाम लेट हो ग नहीं जाए तो जो एक software के साथ समझा जाए 2022 से पहले जिन लोगों का enrollment हुआ है उसको लेगा ही नहीं सिस्टम नहीं लेना चाहिए काइदे में ठीक है अब यह अब यह जैसे मैं ठीक है इस पश्ट होगी बात लिए उसके बाद बाकी के criteria का क्या क्या है बहुत ध्यान से समझते हैं हम लोग very important ठीक है यह वाला criteria जो है यहाँ पर साफ साफ कह दिया है the result of final examination of the set diploma in pharmacy जो diploma in pharmacy जो qualification रखा गया है ठीक है उसका जो result है should have been declared on or before 31st July 2024 उक्त डिप्लोमा in pharmacy योगता के लिए अंतिम परिक्षा का परिणाम 31 जोलाई 24 या उससे पहले गोशित किया जाना चाहिए इस पश्ट बोल दिया गया यह बात ठीक है जिनको बच्चों का exam 31 जोलाई के बाद आया है वो लोग रिलाक्स रहें यह exam उनलों के लिए नहीं है आप लोग मार्च अपरिल वाला दीजेगा आराम से ठीक अब उसके बाद उसने बाते बता दी हैं क्या बात बता रहा है कह रहा है साफ साफ कि जो बच्चा माल लो तुमने फॉर्म भर दिया उसमें दिख रहा है कि माल लो फॉर्म भर दिया सब कुछ कर दिया चले गया आगे और आपके डॉकुमेंट से ये चीज़ जाहिर होती है कि आप ये साबित नहीं हो पाता है कि आपका जो रिजल्ट है वो 31 जुलाई से पहले आया था ठीक है तो ऐसे में क्या होगा और उसको अपात्र घोशित कर दिया जाएगा इस एक्जामिनेशन के लिए किलियर है आपका रिजल्ट 31 जुलाई से पहले आजाना चाहिए ठीक है अधर्वाइस आपको अलाउड नहीं किया जाएगा किलियर है बाते हैं 31 जुलाई 24 वाला कॉंसेप्ट हिंदी में देख लें गवरी यदि परिक्षार्टी द्वारा प्रस्तुत किये गए सबूत या दस्तावीजी साच है इसपर्ष रूप से स्थापित नहीं करते हैं कि उनकी डिप्लोमा इन फार्मिसी योगता की अन्तिम परिक्षा का पईड़नाम 31 जुलाई 2024 को या उससे पहले गोशित नहीं किया गया था या इसपश्ट रूप से निर्जिश्ट नहीं करते की परशार्ती ने सभी अनिवारे अवश्चक पाठे कर्मों में अन्तिम परिक्षा उत्रिण कर ली है यानि कि दो चीजें हो गई 31 जुलाई से पहले और सभी पाठे करमों में आपको पास होना चाहिए ठीक है तो परिक्षार्ती रद कर दी जाएगी और परिक्षार्ती को अपातर गोशित कर दिया जाएगा सीधिसी बात यह कहा रहा है ठीक है यानि कि 31 जलाई से पहले और सभी विश्यों में आपका पास होना जरूरी है किलियर ऐसा नहीं कि रिजल्ट तो आ गया लेकिन आप कह रहे हो कि हमारे दो में back लगी है तो नहीं ठीक है पास होना जरूरी है किलियर चलिए ना हो दा वर्ष तिंग जो मैं कहूंगा वर्ष तिंग तो नहीं कहूंगा यह पहले बता जेता है हम पहले से त्यारी कर लेते ठीक है exam pattern समझ लीजे बेटा इन्होंने एक तरह से जो हमारे 11 subject हैं पूरे के पूरे सारे डाल दी है याने कि अगर मैं आप लोगों से बात करूँ तो देखो यह क्या कहना चाहरा है कि याने कि जो हमारा first year है उसमें हमारे 5 subject है second year में हमारे 6 subject है 11 हो गए इन्होंने पूरे डाल दी है 4, 3, 7 और 4, 11, पूरे 11 subject आ रहे है पहले human anatomy नहीं था ठीक है पहले हमारा क्या और क्या नहीं था पहले हमारा social pharmacy नहीं था और therapeutics नहीं था यह चीज़े हमारे में पहले नहीं थी लेकिन आप इन्होंने add कर दी है ठीक है तो आप paper को समझ लीजिए अच्छे से बहुत अच्छे से अब मतलब कि पूरा पूरा syllabus आ रहा है first year और second year का ठीक है पहला subject जो होगा पहला paper जो होगा day one यानि के तीसरी तीन तारीकों फार्मसुटिक्स, law and ethics community pharmacy management और hospital and clinical pharmacy सब मिला करके आपका देड़सो नंबर का होगा और यहां आपको देड़सो में से कम से कम 75 marks लाने होंगे पास होने के लिए कितने लाने होंगे 75 marks ठीक है clear है paper 2 में क्या होने वाला है human anatomy, pharmacology और pharmacotheropeutics देड़सो नंबर अगेन यहां पर आपको 75 marks पास minimum चाहिए subject समझ में आ रहे हैं, paper 2 समझ में आ गया कितने कितने number का है number distribution marks, चाहिए मजब पेपर जवाएगा इसमें भी आगे इन्होंने खेल खेला हुआ है बताऊंगा अभी यह तो यहां बात यहां खतम नहीं करी है आप भी आगे खेला है थोड़ा सा वो बात बताऊंगा मैं अभी subject clear हो रहे हैं आप लोगों को passing criteria समझ में आ रहा है तीसरा पेपर में फार्म सुटियल केमिस्ट्री, बायो केमिस्ट्री, कोग्नोसी और सोसल फार्मेसी है number देख लीजिए यह 55 के हैं, यह 44 के हैं फिर अगें हैं तीनों पेपर, देड़ से जड़ से नमबर की कैसा होगा, multiple choice question, test delivered using, test दिया जाएगा computer network as prescribed scheme, ठीक है न, computer network का प्योग करके दिया जाएगा, test यानकि computer based होगा, आपको गोले नहीं बरने हैं जैसा कि आप online test देते हैं, ठीक उसी तरीके से test होगा जिस तरीके से आप हमारे app पर online test दे रहे हैं, टिक कर रहे हैं, सब्मिट करते हैं, ठीक उसी तरीके से test होगा, तो बेटा उसी तरीके से तयारी करें आप, ठीक है ये एक बहुत अच्छी बात है, ये मैं thanks कहूंगा, कम से कम ये चिनों न रखा negative marking नहीं है, there shall be no negative marking, तो आप लोग अकडबकड बंबे वो कर सकते हैं कि इसको टिक मारा, उसको टिक मारा, अगर नहीं आता है तो, बात समझ मारी है, question छोड़के मत आना, question छोड़के मत आना, जितना आता है, आ गया, जितना नहीं आ रहा है, टिक मार के सारे आने हैं, ठीक है, याने कि, ये एक चीज मन की हो गई, negative marking नहीं है, ठीक, clear, आगे आते हैं, ओके, बिटा फिर, थोड़ा समय ने का, lecture, ये पार्ट lecture की तरह हो गया, लेकिन सारी बाते इसमें clear हो गई है, आप पूरा detail में पढ़ेंगे तो, समझेंगे मज़ा आएगा, आगे देखते हैं, टेस्ट परिक्षा के दिन की पर कर गया, टेस्ट डे प्रोसीजर, टेस्ट वाल दिन क्या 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 करना है, NBEMS will conduct computer-based test, पर्ष्ट हो गया, computer-based test रहेगा, in safe and secure environment, मतलब कि वो धांज़ी नहीं होने देगा, वो वक्त बताएगा, NBEMS reserve its right to review the test day process of conduct of CBT, ठीक है, वो एक अलग बात हो, यह बताना था आपको, computer-based test होने वाला है, अब थोड़ा सा और आगे, यहाँ पर खेला है बेटा, यह पार आप अच्छे समझेंगे, बिलकुल मुपे पाने डाल लो, अच्छाम उच्छाम और इस वाले part को दियान से समझिए, बहुत दियान से, इन्होंने यहाँ पर किया कियां बताऊं आप लोगों को, इन्होंने यहाँ पर क्या बोल दिया है, की देखो मैं यहां से समझाने कोईश करता हूँ तो यहां से आपको जाए अच्छे समझ में आगा माल लो आपके आपका पेपर 1 है इसमें 4 सेक्षन हो गई सेक्षन यहां समझ में आच्छा हैगा सेक्षन A, सेक्षन B, सेक्षन C और सेक्षन D ठीक है देट सो नंबर का है और 3 गंटे का पेपर होता है कितने गंटे का है? 3 गंटे का पेपर हो तो समय बांट दिया जाएगा क्या कर दिया आएगा? समय बांट दिया जाएगा चलो इससे हम समझते हैं तीन घंटे का paper है तो उसके बजाए हम इसको लेते हैं ठीक है इस तरह इसका भी होगा क्या section A, B, C तो यानि की हर एक को कितना कितना time मिल रहा है 60 मिनट यानि की एक घंटा 60 मिनट यार 60 मिनट तो यहाँ पर इन लोगों ने क्या का है कि जब test start होगा तो सबसे पहले आपका section A खुलेगा section A खुलेगा और section A आपको एक घंटे तक खुला रहेगा आप ना तो section B में जा पाएंगे ना section C में जा पाएंगे आपको section A को एक अटेम्ट करना है बात समय भाई आप जब section A खुलेगा उसकी timing एक घंटा जैसी एक घंटा होगा automatic section A close हो जाएगा section B खुल जाएगा और section B जब आप कर रहोंगे तो आप section A वे नहीं जा सकते आपको कुशन याद आगा रहे वह तो वह था उसका आप section A वे नहीं जा सकते फिर ठीक है मैंने का ना यहाँ पर यह खेला हुआ कि आप section स्विच करके दोदर काम नहीं कर सकते हैं फिर जब यह खुल जाएगा और जैसी यह टाइम पूरा होगा तो यह चीज समझा रहा था मैंने को कि किस तरीके से वहाँ पर चीज़ें की गई है समझे जाए जाए रहा इच कोशन पेपर फॉर डीपी जो एग्जिट एग्जाम का है विल बी डिवाड़े इंटू मल्टिबल टाइम बाउंट सेक्षन अलग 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 ताइम बाउंट सेक्षन हैं कि सबका टाइमिंग अलग रहेगा वो सबका साठ साठ हो गया था जो 40 मिनिट का उसका में के तक तिन होंगे पचास-फॉरसन उसक पहलगे और सिस्टी मिनिट सभी को कितना दिया जाएंगा साठ सभी डिया जाएगा जिसकान के मैंने उपर बताया नमबर का होना है एक-एक नमब्र का पर टक ठीक है फीर सब्सक्राइब को रोका जाएगा कि वह अगले सेक्षिन पर ना जाए याने कि वह अगले सेक्षिन में जाही नहीं सकता कब तक नहीं जाएगा until completion of the allotted time of the previous section जो टाइम इस section के लिए मिला हुआ है जब तक यह खतम नहीं हो जाता है candidate अगले वाले सेक्षिन में जंप नहीं कर सकता है and candidate would not be allowed to review the questions, modify the response of the section after the completion of the allotted time of that section याने कि अगर एक बारी section एक टाइम खतम हुआ, section B पहुंच गया, उसके बाद वापस section A में जाकर के अपने answers को change नहीं कर सकता जो बात मैंने उपर बताई ठीक है ना, questions of the next section will start automatically after the completion of the time allotted जो time दिया गया है, section A का start में खतम, जैसी अगला second start होगा, section A खतम, section B के question start हो जाएंगा automatic, automatic होगा या उसको कुछ कुछ करना नहीं पड़ेगा तो इसी लिए बेटा, आप जो demo test यहाँ पर इन्होंने बोले हुए हैं, उसको आप अच्छे से लगाईएगा जो test हम लोग करवा रहे हैं, हम लोग test लिए करवा रहे हैं, मतलब उनको आप अच्छे से कीजिए आप लोग कहते हैं, पीडिएफ मैं, क्यों आपको पीडिएफ नहीं देना चाहरा था, यह बात आपको समझ में आ गई होगी, आप online ही test attempt करने की maximum कोसिस कीजिए उमीद है यह बात समझ में आ गई होगी चलिए आ गया आते हैं, अब कितना चे यह passing marks a candidate shall be declared as having passed only if he obtained minimum of 50% mark इन इच पेपर separately, यहने पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 इन सब में इसको अलग-अलग 75, 75, 75 लेके आने, एक में भी कम रह गया तो गया, तो फिल मना जाएगा तीनों में अलग-अलग पैतर-पैतर लेके आने, हाँ वो यह कर सकता है, कि यहाँ पे कम लाए, यहाँ ज्यादा लिया है ठीक है न, मालो, वो यहाँ 40 में से कितना लिया है, 35 लिया है, 40 में से 35 लिया है यहाँ पे उसको 0, और यहाँ उसके 10 नंबर तो टोटल कितना हो गया, 35, 35, 70, 10, 80 नंबर हो गया पास है मानलो यहाँ जीरो है तो section में किसी में जीरो हो रहा है फरक नहीं पड़ रहा है overall आपका score 75 होना चाहिए बास समझ में आ रही है ठीक है जैसे मानलो उसने यहाँ पर आया वो उसने कहा कि यार यार फार्मोuffology बाढ़ा अनलो तो यह पड़ा है यहार Ohhh इसके zero नंपर है यहाँ यहाँ मिला करके उसके मानलो चारिश चारिश नंबर है यहां चारिश नंबर लेआए यहां चारिश नंबर लेआ है तो आसी आश Toason से किसी एक में जीरो है फरक नहीं पड़ता तो यहाने कि यहां से आपको चॉइस मिल जाएगी कि आप किस सब्जेट पर ज्यादा फोकस करेंगे जहां पर अच्छा स्कोर कर सकते हैं और किस सब्जेट यह एक चीज चलेगी ठीक है ना तो यहां किस तरीके से आपको पास होने से मतलब है किस सब्जेट पर जो आसान है उसको ज्यादा फोकस करो यह सारी चीज़ें आपको लाइफ क्लास में चीज़ें शेटल कराई जाती है आपकी चलिए आगे देखें और क्या कह रहा है यह तो मेरे खाल से काफ़ सारी चीज़ें आपके क्लिर होती चली जा रही होंगी उनको क्यों पास करके देदो आप अच्छा एक और चीज़ अगर आप एक बार पास कर गए फिर यह नहीं क्या अगली और द्वारा बैटेंगे तो आप द्वारा नहीं बैट सकते अगर आप उसी अपने नाम नंबर से और आईडी से बैठनी कोष्ट करेंगे तो आपको द्वारा अलाओ नहीं किया जाएगा और ऐसे केस में वाइड एंड कैंसल माना जाएगा आपका ठीक है अगर आप एक वारी पेपर दे के पास हो चुके है तो अपने उसी डॉक्मेंट से आप द्वारा फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे ठीक है नाउदा पेपर टा की बात हो रही है मौर्निंग की ठीक है ना और यहीं अगर हम बात करें इवनिंग शिफ्ट की ठीक है तो कहां गया यह यह start होगा 3 बजे खता होगा 6 बजे शाम की shift नो जो बच्चे देंगे उनका 3 से 6 एक्जाम है morning shift नो जो बच्चे देंगे उनका 9 से 12 एक्जाम है उससे पहले कि इनका वो देखो क्या क्या चीजे है morning में allow candidate to enter the examination center आप 7 बजे center में allow करेंगे मतलब जा सकते हैं entry closes at examination center साड़े आठ बजे तक maximum उसके बद बंद कर दिया जाएगा allow नहीं किया जाएगा तो साड़े आठ से पहले आप center पहुंच जाएं ठीक है यह सुबह की बात कर रहा हूं मैं अच्छा साम की बात करते हो चलते हैं दुपैर में आपको एक वज़े से entry मिलना start हो जाएगी और धाय वज़े आपकी entry बंद कर दी जाएगी ग्रांट access for candidate login आपको login करने का access मिल जाएगा पौने नौ बज़े आठ बचास पर अपने computer पर login करना start करेंगे अपना ID जो भी आपका काड़ पर दिया होगा data वह भरेंगे और login करेंगे यहाँ पर पौने तीन बज़े ठीक है candidate login टू रीड इस्ट्रक्शन यहाँ पर करीब आठ पचास पर अपना इस्ट्रक्शन पढ़ना स्ट्रक्शन करेगा यहाँ पर द्व पचास फिर नौ बज़े इनका ठीक तीन बज़े ठीक है अच्छा एक और चीज कभी और जिया तो पेपर की टाइमिंग के लिए रोगी सुभे नौ से 12 दुपयर में तीन से 6 उससे पहले कब एंट्री लेनी है साथ बज़े से entry start हो जाएगी morning में 8.5 बज़े entry बंद हो जाएगी ठीक है ना दुपहर में एक बज़े entry start हो जाएगी धाय बज़े entry बंद हो जाएगी किलियर है आगे आते हैं admit card and test day procedures ये बेटा थोड़ा सा और समझ लें बातों को आपकी admit card वगरा क्या रहाएगा सीन ठीक है मैं फिर कहा रहा हूँ बेटा मैंने कहा था थोड़ा सा लेंदी होगा लेकिन आपके सारे doubts आज ही किलियर हो जाएंगे और वापस से आपको कहीं और कुछ knowledge dealing की जोड़त नहीं पड़ेगी तो यहाँ पर लिखा हुआ है admin card shall be made live यह live हो जाएंगे मतलब available हो जाएंगे website पर 30 September को ठीक है admin card will not be issued उन बच्चों को issue नहीं किया जाएगा admin card जो की आपात्र घोशित हो गए है ineligible हो गए है before the conduct of gamination याने कि अगर आपको लगता है कि आपका admin card show नहीं कर रहा है उस पर ineligible लिखके आ रहा होगा दिखा रहा होगा कि आप ineligible है ठीक है आगे आते हैं पेटा यहाँ पर admin card को लेकर ना बहुत सारी photo को लेकर बड़े दिक्कत होने वाली है तो photo का खास जयान रखेगा उसको लेकर के में आया हूं Candidates are required to download their admit card from NBMS website आप उस website से अपना admin card download करेंगे और चिपकाएंगे एक recent not more than three month old याने कि recent मतलब कोशिस यह करना कि हफते बर पहले की हो photo ठीक है उस photo का आप चिपकाएंगे passport size photograph होगा इन दा space provided on the admin card जब admin card आपका आज आएगा तो उसके पार आप latest photo जो आपकी होगी ठीक है उसको आप उसको पर चिपकाएंगे तब photograph must meet the following specification और वो photograph कैसी होने चाहिए आओ देखें ठीक है तो यह चीज़ में को आप बताएंगे थी ठीक है not larger than the box printed on admin card जिटना box बना हो उससे बड़ा size का नहीं होना चाहिए ठीक है अब ही मैं उसका वो दिखा दूँगा एक वीडियो अलग से बना देंगे उसमें क्या-क्या चीज़ है रहेंगी किस-किस प्रकार की photo नहीं होने चाहिए पीछे का background white रहेगा चेहरा बड़ा बड़ा चेहरा clear रहना चाहिए यह चीज़ ध्यान रखेगा आप लोग ठीक है इट शुड़ बी color photograph photograph आपका color होगा with white background पीछे का background आप white रखेंगे और color photograph होगा ठीक के लोगी बात हैं यह आपको admin card पे चिपका नहीं है next परिक्षार्तियों को परिक्षा के इंद में निमले की दफ्ता वेज लाने होंगे क्या क्या चीज़ आपको examination center में लेके जानी है ठीक है आप बार-coded admit card आप बेटा डाउनलोड करेंगे ना उसके उपर एक barcode होगा scan करने के लिए ठीक है तो यह नहीं कि आप admin card लेके ऐसा फोल्ड करना कि जहां पर barcode आपका आ रहा हो वो चीज़ फोल्ड ना हो इस तरीके से फोल्ड वगरा कीजिएगा बार-coded destroy मत कर लेना वरना end time पे दिक्कत आजाएगी बार-coded scan नहीं होगा तो दिक्कत आजाएगी ठीक है प्रिंटेड copy और वो भी colored लाना है बेटा ब्लैक और वाइड फोटोग्राफ एड्मिट कार्ड नहीं चलेगा very important very very important यह सब बाते आपको end time पे दिक्कत करेंगी इसलिए सारी बाते में लेके आया colored admit card लेके जाना है और उस पर जो बार-coded होगा आपका उसको इस तरह से फोल्ड नहीं करना कि बार-coded गुचर-मुचर सा हो जाए बार-coded आपका सुरक्षित रहना चाहिए उसके अलावा admin card के अलावा anyone of the below mentioned government issued photo ID उसके अलावा आपको एक अपनी original ID लेके जानी है है क्या-क्या हो सकता है pen card हो सकता है driving license हो सकता है passport है अधार card with photograph जिसके फोटो टो हो ठीक है यह सब चीज़ें आपको लेके जानी है क्लियर है अब एक बात और समस्या क्या है कई वार इस बीचें बच्चों की शादी वगरा हो जाती है नाम वगरा बदल जाता है अधार card पे कुछ और है document कुछ और है SEC कई बार पैदा होती तो उसके लिए यहां पर इन्होंने एक बात बता दी है the name on the photo identification must match with the name as shown on the admit card admit card पर और दोनों जगर name same होना चाहिए if name has changed due to ठीक है ना photo identification जो आपका ID होगा उस पे और इस पे नाम से कई बार क्यों था अधार card पे आप name बदल वा ले तो मालो पहले नाम था कुछ ठीक है ना अब बाद में आपने नाम डाल दिया अब आपको टाइटल बदल जाता है कुछ भी चीज हो जाती है सरने मदल जाता है तो आपको ऐसे case में क्या करना है if name has changed अगर नाम आपका change हुआ है due to Mary साधी की वहे से या किसी और वहे से candidate must show the relevant document तो आपको बेटा वहाँ पर proof दिखाना होगा कि देखो मेरी साधी हुई है मतलब Mary certificate हो सकता है या आपने कोई नाम चेंज कराया हुआ तो उसका document हो सकता है कुछ भी चीज अगर किसी वहीं से आपका नाम चेंज हुआ है तो उसका एक legal document आपको साथ लिखे जाना पड़ेगा कि देखो मेरा पहले नाम यह था और अब मेरा नाम यह हो गया है ठीक है कई बार नाम चेंज कराना कि गजट किया जाता है कि मेरा नाम अब यहां से यह चेंज हो रहा है कई सारे process होते हैं अगर ऐसी को इस्थिती है किसी के साथ rare case होते हैं यह काफी rare case है बहुत कम लोगों के साथ होता है अगर ऐसा किसी के साथ होता है तो वह बच्चा भी ध्या खाना पीना कुछ भी अलावड नहीं है सब कुछ वहीं मिलेगा आपको ठीक है पहली चीज दूसरी बात लड़कियों के लिए खास कर गी इस बार वेटा सकती है इस बार क्या सकती है ओर्नमेंट्स जोलरी ध्यान से सभी आबूशन धार्मिक वस्तूओं सही धार्मिक जुमके नोस पिन नाक के पिन है चेन हार पैंडेंट के साथ हार बैच कोई बैच वकर आप लगा रहे हैं ब्रोच आदी कोई भी चीज है ठीक है तो ध्यान रखें खास कर जो लोग बच्चे धर्म को सब्सक्राइब ज्यादा मानते और इसके चलते कुछ चीज़े अपने के चले जाएं और फिर आपको वहाँ पर निकालना पड़ रहा आपको दिक्कत हो रही है तो यह चीज पहली मेंशन कर दिया वह आपके सुनने वाले नहीं है वोड़े साफ साफ कह दिया है कि आप पढ़के क्यों नहीं आए पहले सब कुछ मेंशन कर रखा था ठीक उसके क्या क्या चीज़ें लेके आनी है आपका परवेश पत्र एडमिट कार्ड सरकार द्वारा फोटो पैचान पत्र कोई आपकी आपकी आइडिटिफिकेशन प्रूफ है ना जैसे की वोटर आइडी पैन कार्ड बस यह चीज़ें आपको ले जाना अलाउड है इन दो चीज़ बात आपका ओके अब यहां पर वेटा यह जो पॉइंट है एक्चली यह पॉइंट में आप लोगों के इसलिए बता रहा हूं कि जिन बच्चों के दिमाग में किसी तरह की कोई खुरापात है तो वह यह खुरापात दिमाग में ना रखें क्यों ना रखें देखो साफ-स यहां पर लिखा हुआ है पहली चीज फिंगर बायोमेट्रिक्स ऑफ कैंडिडेट सेल भी कैप्चाइड वहां जाएंगे तो आपका फिंगर बायोमेट्रिक लिया जाएगा ठीक है एड़ टाइम ऑफ राइस्टेशन ऑफ जब टैस्ट का राइस्टेशन होगा तो आपका फ इसकी फिंगर बायोमेट्रिक्शा के लिए परिक्षा लीए परिक्षा के लिए लिए बाइकल के सभी खीचिर, बीघी घृटी, इसको निसको सब्सकितर और परिक्षा के कोई कैंडेट सेल आजसों ब्हूं के एगर आपकी जगे दूसरा बंदा जाता है एकजाम देने के लिए ऐसी इसी किसी कोई बच्चा पैदा करता है तो वेटा फोटोग्राफ भी खीचा जा रहा है तो बहुत ध्यान रखेगा मामला फसेगा ठीक है on the exam day उसी दिन खिजाएगा at the center at the time of registration टीक at each bio break and during the exam face ID shall be verified against the photographs captured on the exam day याने कि आपके face ID को match किया जाएगा कि आप वही बंदे हैं या नहीं है पूरी सक्ति बरती जा रही है therefore it is essential to upload a recent photograph इसलिए आप recent जो एकदम अभी का photograph जो upload करेंगे exam form बरते समय हाली की तुरंत वाली photograph और अगले एक महने तक ऐसा मत करना कि अभी बाल बड़े है मूचे है दाड़ी है और एक्जाम अल दिन सब कटा दो या फिर अभी सब कटा रखी और एक्जाम अल दिन बढ़ा लो ये काम मत करना बेटा फस जाओगे exam नहीं देने दिया जाएगा ठीक है तो ये सब चीजें क्यों की जानेगे आपका photo impression photo खीची जाएगी exam के समय तो be alert पढ़ाई करें ठीक है किसी और तरह के चक्रों में ना पढ़े now the last one and very important बच्चा इसको लेकर बहुत परिशान रहता है कि sir exam कर रहे थे light चली जाएगी तो क्या करेंगे मेरा system चलती चलती मेरा system बंद हो गया मैं काम कर रहा था मेरा mouse ही काम नहीं कर रहा था मेरा system बंद पढ़ गया वंद इस तरह के तमाम दिक्कते आती है तब क्या करें है यह भी सवाल आता है बच्चों का तो यह सवाल समझे किया है disruption happen कई power failure हो गया during the exam time after the candidate have logged in either for one or more candidate एक या एक से अधिक किसे बच्चों का मतला power failure हो जाता है जैने कि आपका exam हाई का महीं रूख जाएगा तो क्या मेरा exam चलता रहेगा नहीं कोई action लेनी की ज़रूत नहीं ह है the timer will stop when the failure occur and will resume when the failure is rectified जैसी system को supply बंद होगी न वो software automatic sense कर लेगा और आपका exam वहीं का वहीं रूख जाएगा याने कि अगर आपका 30 minute हुए है तो 30 minute पे आपका exam रूख जाएगा फिर जैसी light आएगी system चालू होगा और आप login करेंगे तभी आपका exam 30 minute के आगे चालू होग जैसी अगर ऐसी कोई condition आती है अपना time note करके रखिएगा ठीक है there will be no time loss कोई time loss नहीं होगा ठीक है और किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं आने वाली है किलियर पहली चीज अगर light चली जाएगी तो क्या होगा दूसरी चीज candidate machine is locked during the exam पैसला कई बार काम करते करते हैं आपका system window लॉक हो गई window अचानक से ठप पड़ गई ठीक है example loss of connectivity with the primary server मान लोग उस पीसे server से आ रहा था नेट आ रहा था वो बंद पड़ गया उसी system को वही system का switch खराब हो गया अचानक से बंद पड़ गया ऐसी स्कतिति में क्या होगा again वही IT manager in each exam room आपको तुरंथ हाथ खड़ा कर है जो IT manager होगा verify करेगा इसको unlock करेगा candidate account के and the timer starts from the same point where the candidate had left और ऐसी स्थिति में भी आपका timer वही का वही रुख जाएगा वह software के अंदर होता है जिस time पर आपका system break हुआ था ठीक है वो sense कर लेता है कि अब system break हो गया है ठीक है connector cut गया है तो वही time रुख जाएगा आप वहापे बताएंगे सर ऐसी सी दिक्कत है ऐसी स्थिति में देखो होगा कुछ बच्चों के साथ ऐसा होगा उनका time लंबा जाएगा यानि कि वह ठीक नौ से बारा तक exam खतम करें जिनके साथ दिक्कत होगी उनका exam late हो जाएगा थोड़ा था क्योंकि उतने बीच में disturbance रहेगी ठीक है तो आप बताएंगे वह ठीक करेगा आपका exam वहीं से चालू होगा there will be no time loss in allocated examination time due to this locking ऐसा को लोक होता है तो आप आपका system सही होने में तो वह time तो वहीं से start होगा ना तो आपको आदा घंटा extra मिल जाएगा निश्चिंद रहीएगा now third point candidate complaint of any specific issues in the machine candidate कर रहा कि भाई screen flickering कर रही है screen हिल रही है बार बार आर यह जा रही है ठीक है mouse issue mouse नहीं हिल रहा है system getting locked system lock हो जा रहा है hanged बीच बीच issue जैसी आप हाथ खड़ा करेंगे बताएंगे सार ऐसी दिक्कत आ रही है जो वहाँ पर IT manager होगा या जो invigilator होगा जो वहाँ पर देखरे कर रहे होंगे teachers वगरा verify करेंगे और lock the candidate machine verify करेंगे कि हाँ ऐसी दिक्कत है और तुरंत आपको बताना है बेटा आपको यह बात तो वह चेक करेंगे कि हाँ स्क्रीन में गढ़ बढ़ा तुरंत वहाँ पर वहाँ पर लॉक कर देंगे आपका time वहीं का वहीं रुप जाएगा ठीक है आपको shift किया जाएगा from there allotted seat आपको उस seat से दूसरी seat पर shift कर दिया जाएगा या आपको system change किया करेंगा वो कुछ भी करें उनकी जिम्मेदारी रहेगी ठीक है to buffer seat in the same or other lab during the examination या तो हो सकता है उसी कमरे में कोई दूसरा system दे या दूसरी जगे कोई दूसरा lab में पहुंचा दे आपको if required there will be no time loss in allocated examination time due to this shifting और यह shifting चल रही है इस बीच में आपको कोई भी loss नहीं होगा आपका time उतना आपको मिलेग ठीक है तो यह कुछ बच्चों को सवाल रहते हैं सर ऐसा होगा तो क्या होगा तो यह सारी भी सवालों के जवाब इन्होंने दे दी है clear तो this is all about the information browser और फिर से कह रहा हूं बेटा की पढ़ाई करिये ठीक है अब इसमें आगे क्या होगा क्या नहीं होगा चीजे वो बात की बाते रहेंगी कुछ चीजों खराब हैं कुछ चीजों से बच्चे खुश हैं कुछ नाखुश से शिलेवस आपका बढ़ा दिया गया है दो तिन चीजे हुई है से बढ़ गया है पूरा complete से लेवस आ रहा है ठीक है फीस थोड़ी से बच्चों को कहना करें दिक्कत दे र रहिए और हमसे जुड़े रहिए ठीक है और अच्छी प्रैक्टिस के लिए चाहें तो माइड नर्चर जो एप है उसको प्लेश्टोर से डाउनलोड करके वहां से अपना टैस्ट स्रीस और क्लासिस को जॉइन कर सकते हैं ठीक है फर्स्ट अटेप्ट में ही बढ़िया से है पढ़ना है और मैनत करनी है ठीक है अल दा बैस्ट